हलो, गुद मॉनिंग गाइस, कैसे हो। हैपिएज सब्सक्राइब, छुटि नहीं है। अज अनीर्वन का चुटि है , वन पुर्टी है मुझाझा है वाज। अनीर्वन का सब्सक्राइगा ब्रेग्फस्ट बनाएगा अज। इंस्टेंट लूडल्स में कुछ भी नहीं रहता है प्रोटीन बोलो अच्छा चीज़ नहीं रहता है उसके अंदर आप वेज्टोकल्स एक यह जो सब एक कर चुह होना यहीं है आपके अपर लिए अच्छा होता है अजरी सबस्ट्राइबस सबस्ट्राइबस अच्छा है कि हमेरा उसके हैं। अच्छा है यह थित्चा है गारा इस बना है जहाँ जोए को मेला है पर लिटरिली गाइस मेरा आग जल जाता है जब मैं इस वाले साइट पर कुछ बनाती हूँ फिर सभी जगे पर मुझे काला काला बिखता है सब्सक्राइब यह होता है सिंग जी इधर खेल रही है ओ सिंगी हाई मैंसे देखि経ज है, मैंधे गुकलड़ नाजम्मासाला, जीलनी के यह न जीनके बना दैस, मंम्मु ए भरma मार, आज मिला तो है मैं जय अफिके, रुक। मैं डेती हूँ मैं जय रिपने में चैवे, मैं में आज मुश अच्छा रोणा पर मुश्ष का तीस होता है अमाँ अमाँ लो को टो हाइ बोला माता छुल का छे लो को हाइ भॉलो लो को हाइ बोला हाइ बाइ बूत Maggie Fry रेडी है अनिरवान का special maggie अब सुबहा इटके भोलती है आपका ने पापा ने फॉल नहीं किया एई टार गया फॉल्ट नहीं हो आपके खोगा आप कभी आएसे सो सकते हो ग्राकु सो सकते हो ग्राप का फेस्टेंज ओड़ा है जुरा है क्या हुआ हुआ formidable लक्ोरी आधो!! Isi Aanirvan एक नया फुर्ड प्रोसेसर लिया है तो उसका मैं सब देख रही थी कि क्या क्या बना सकती हूं कि क्या नहीं उसका वीडियो में आपके साँ शेयर करूंगी तो नए घर में सब नए नए चीजे रहेंगे और मैं काफी ज्यादा एलेक्रोनिम्स और फूट प्रोसेसर यह सब चीज यूज करने वाली हूं कि एक तो मेरे पास मेड नहीं है ताना वानाने का कोई नहीं है और फैमिली बढ़ रहा है तीर दीरे ममी बबाभी आएंगे इन फ्यूचर में तो उसके लिए सभी मतलब थोड़ा बहुत काम में हल् तो नहीं हो और घर मेरा ऐसा हो रहा है इस फ्रीटर है अपको अधर पोने में हाथ डाल टाल के करना पतल बडिफिकल्ट होता है तोड़ा में अगर आपको कोई ऐसी प्रोड़क्त चाहिए जिसे आपका स्किन बहुत ज़ाद ग्रो करें तो आप ज़रूर यूज करना ममा का Beetroot Gentle Face Wash & Serum. इसके अंदर Beetroot है and Hyaluronic Acid है. Beetroot एक natural ingredients होता है जो आपके skin को बहुत अच्छे से rejuvenate करता है, natural glow को maintain रखता है. Face wash जैसे हम यूज करते हैं वैसे ही थोड़ असा लेके हमको पूरे face में मसाज करने हैं उसके बाद अच्छे से पानी से दोग डाला है और इस face wash को आप दो से तीन बार दिन में यूज कर सकते हैं. इसके साथ साथ इस face wash में Hyaluronic Acid है. आपको पता ही यह acid अल्रेडी हमारे skin में धोड़ा सा रहता है पर जैसे summer में हमारा body dehydrate हो जाता है उसी तरीके से हमारा skin भी dehydrate हो जाता है और इसके बाद में यूज करती हूँ Mamart Beetroot Hydrophil Essence Serum जिसके अंदर beetroot and hyaluronic acid है जैसे normal serum हम लोग यूज करते है उसी तरीके से इस serum को भी हमी यूज कहना है थोरा साहतों में लेना है अच्छे से face में मसाज करना है Mamart is a plastic positive and Indian band also every time you buy from them they will link your order on a website to a tree they plant all Mamart products are free from harmful chemicals and all natural Mamart has launched their official app user get early access to sale and get extra discount Flipkart, Nica, Amazon के साथ साथ Mamart की product आजके लगके नियरे store पे अगल लेवल है और सबर में अगर आपको ग्लोव दिखना है तो यह वाला face wash and serum जरूर यह उसके ना Link in the description box do check it out आज मैं राइस कुकर में बनाने वाली हूँ बीट्रूट राइस तो यह अगारो की 3 लीटर की राइस कुकर है पहले मैं oil दाला था उसके अंदर whole गड़म मसाला डाला था एक स्टार अनिस भी डाला था इसके अंदर मैंने थोड़ा साणियान छॉप्ट जींजर गार्लिक वह भी चॉप करके डाल दिया है अनियन फ्राइब हो गया है इसके अंदर मैं डाल दूंगी इसको मैं दो मिनिट सॉटे करूंगी इसके अंदर टाइमर भी है और खाना नीचे जलता भी नहीं है और खाना अगर आप चाहते हो तो वार्म मोड में भी रह सकता है मतलब आपके हिसाब से आप मोड सिलेक्ट कर सकते हो तसलिए मुझे यह राइस को बहुत पसंद है नेक्स्ट इसके अंदर सॉल्ट और टमेटो प्योरी डालेंगी और बस लाइस डालेंगे थोड़ा सा एक दो मिनिट सॉटर करके हम लोग इसके अंदर पानी डालेंगे तो मैं राइस का तीन गुना पानी डालती है अपने आप बद के रेडी हो जाएगा कल हमारे घर पे खुजा है तो ममी के उसके लिए थोड़ा सा फ्रूट्स लेना था एक्चल घर पे तो हमेशा फ्रूट्स रहता है और बोलते वही फ्रूट्स भगवान को दो पर आप ममी बोलते कि नहीं भगवान के लिए अलग सा आपमिक लेना है तुबहु लेने जाएंगे ग्लाकू कुछ बोलने आई हो है ग्लाकू सानो शंए तो देकायो तो मैं आए वाचा कि लग जालना पर्हolיים कीज़ा हिस एछ भंवा को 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 क अगान कोड़ों बड़ा और ये राइस के साथ खाने के लिए मैंने बनाया है निट्रला और अलुकी सबसी मतलब सेमी ग्रेवी सबसी अग्जाम चल रहा है तो इसलिए दिन रात पढ़ा ही करते तो ग्लाकु भी हमारे साथ निकलेगी तो इसलिए ग्लाकु को मैंने पहना द जो है न यह चारकोल कलर की एक पैडिंग है जिससे बचा सुसु पॉटी करता है तो उसका स्टेन भी अलग से निखी रहता है बस अब वाश कर लो बहुत अच्छा होता है हाईजेन के लिए लव लैप का डाइपर पैंस है इसका लीक में डिस्कुप्शन बोक्स को शेयर क चलो लोगो चलो शॉपिंग करने चलते है फ्रूट शॉपिंग एक गजब का काम किया है अनिरवान को बहुत स्पैम कॉल आता है स्पैम कॉल में जो कॉल करते है उनको भी बात करना रहता है और ग्लाकु को भी दिन भर बात करना रहता है तो ग्लाकु को दे दिया अनिरव happy happy शोबार सामार vacation जोछे यह अपर तुम्हे सामार गूते मेरीए चो जाँ शापीं को ले आकशे जाँ इसको हम लोग क्या बोलते वोलो सुबय को सिखाया था बांगी अचो नीटे पड़े और फोर दोरी देले ले कंवा अब दोड़ी बोशे हुआ चाही अनि बन बोले यह वाला सेश का हेट लेड़ो इतना अबरात कराई नहीं है मेरे को जरकजी दिलनो अब कि एप अब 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 और यह हमारा देखो बीट्रूट को लाउ रेडी है वहाद ही अच्छा लग रहा है ना टमाटा राइस बनाऊंगे एक ती गलाउको का प्लेट सजा दिया है मैंने फोरा सा घी एक्स्टा डालती हूँ गलाउको के प्लेट में मस्त बना था एक बंबीट्रूट राइस अभी ना अच्छली मेरा यह मैंने आपको बोला था ना के दोपैर को और रात को अब खानी के बाद मुझे थोड़ा सा मीती चीज खाने के बहुत क्रेबी होताहे मैं अभी खाँगी हाँगी हाँगी है यह डिजानो का ती हम धानी है यह दोगी हाँगी है मैं जब भी कोई शेक बनाती हूँ या फिर आप मालो पपाया स्मूधी बना रही हूँ जिसमें मतलब पुचीनी डालनी है इसमें मैं थोड़ा सा हनी डालती हूँ तो यह वाला हनी यूज करती हूँ ग्लाकु रेडी ग्लाकु हम घुमने जा रहे है यह है यह है जाक जाकु बढ़ा के डाकु बाबा के डाकु हम एप ने आज ट्वीरिंग किया है बड़ी दूबीदा थी हम लोग जा कहा रहे है यह हम फाइनली बिला मंदी जा रहे हैं बहुत दिरों सोच रहे हैं आपको पता है गारी लेने के बाद हम फर्स टाइम बिल्ला मंदिर आ रहा है कि बिल्ला मंदिर आना एक चैलेंज ऐसा था स्टार्टिंग में क्योंकि इधर पर देखो रास्ता पूरा से पहारो जैसा है तो अनिर्बान एक बार आय थे अच्छली मम्मी पापा और अनिर्बा पार करना पड़ता है तो यह है बुरी चीज यह है कि अंदर ना कैमेरा अलाओ नहीं करते हैं मेरा बेबी हैर देखो कैसा आजीब लगड़ा है चाइनीज कार्ट जैसा पर मैंने ऊपर जाके देखा कि बहुत सारे लोगों के हातों मोबाइल था यह क्या बात होगी तो यह मनत आज ममी का एक सत्थ पूरा हो गया हमें पूजा दे दिया इधर आसपास में बहुत सारे ऐसे शॉप्स है अगर आप कोलकाता यह बहार से आरहे हो है यह मंदी ज़रूर देखने आना बहुत अच्छा लगेगा इसका जो व्यू है काश में आपको दिखा पाती इधर इ कुछ बहुत पाल का स्नैक्स वोला उन्होंने यह अलू मुर्मुरा यह सब दे के बना दिया था पर ग्लॉक जो है सुबै उसके लिए मैंने पैनकेक्स बना था हो ही लेकर आई थी वह शाम को खाया और थोड़ा समय रग दिया था हमारे साथ तो मांगेगी उसी टाइम के ठाई मुझाने लेकर शाम के लिए दे मा अलू कमाल का बमाल का दू वह रहा हूंहें सावरा मुझा डाऊरा का काtype मैं दू जए दोड़ा मुसर फूरा कातों क्कोट दूरा नहीं धर उतकता वड़ा को पाला वी बाद जन की प्राई नहीं होता है वर्दू siitä मुझा तो रूँरमा करने थे अंगे साला वाला फ्राया था खाल निदू थे नेखना यह देखा ना हो रहाए ला। देख आपने लूह रख्या गार करें सोडा पःए थे वं मुझे नहीं पीना था पता नहीं कैसे पासे पानी उज घर करते हैं तो अनिर्मान और ममी ने बोला था मसाला बनाया अच्छी मसाला वाला नमकीन होता है और फिर उन्होंने बोला कि नहीं मीठा भी चाहिए तो फिर मीठा पाने भी डाल दिया हाइदरावाद की सुंदर नजरिया देखते घर लोटे फिर सोचा के शुमल रुपा के घर में जाएंगे वह लोग आये थे एक दिन उस दिन में बिजी थी और उनका हमारा मतलब शीडूल ऐसा है ना कि हम मिल ही नहीं पाते है और यह वाले घर पे शायद हम लोग पहले रहत आते हैं वक्त रोटी भी लेकर आये है जो लोग करते हैं बाई देखियर गुलाइट